स्वागत दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में आज हम चर्चा करने वाले हैं nps के संबंध में, nps में होने वाले बदलाव के संबंध में और किस प्रकार के समाचार चल रहे हैं। पिछले मई के बाद से या लगभग दो तीन महीने पहले से यह समाचार चल रहा है कि nps में बड़े बदलाव की संभावना है। लगभग लगभग nps को ओपीएस के जैसा किया जाएगा। उसके बाद डॉक्टर मंजीत सिंह पटेल जी का ये स्टेटमेंट ये भी आया है कि इस तरह के एक महीने के अंदर गजेटियर आने की संभावना है। कई तरह के बदलाव के पेपर में कटिंग्स भी लगातार निकलते रहे। तो क्या संभावनाएँ निकल के आती है, nps में किस प्रकार के बदलाव आ सकते हैं, उसके बारे में कहा जा रहा है। कहीं कहा जा रहा है कि आंध्र प्रदेश के मॉडल को लागू किया जाएगा, तो मैंने उस पर वीडियो बनाया था कि आंध्र प्रदेश का मॉडल क्या था। तो आंध्र प्रदेश का मॉडल था जिसके बारे में हम बताने जा रहे हैं कि आंध्र प्रदेश के मॉडल में आपको लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट दिया जाएगा, अलॉन्ग विद जो भी डीए केंद्र सरकार घोषित करती है वो दो बार दिया जाएगा। ये था nps में किया जाने वाला बदलाव। वो अब कैसे फुलफिल करती उसका भी मैंने वीडियो में बताया था कि जो भी है आपका कंट्रीब्यूशन वो कंटिन्यू रहेगा। उस कंट्रीब्यूशन के बेस पे जो भी एक्यूमुलेटेड आपका pension बनेगा, वो pension बनने के बाद उसमें जो लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट में जो गैप रहेगा, जो डिफरेंस रहेगा, जो अंतर रहेगा, उस अंतर को राज्य सरकार आंध्र प्रदेश की फुलफिल करेगी और लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट अलॉन्ग विद डीए देगी। उसके बाद स्पाउस को वैसे ही pension मिलेगा जैसे ओपीएस का मिल रहा है, और बचा हुआ पैसा उसके बाद के नॉमिनी को चला जाएगा और रिटायरमेंट पे आपको 40 से 50 परसेंट पैसा मिलेगा ही। अब इसी मॉडल को फॉलो करने का केंद्र सरकार विचार कर रही है, लेकिन डॉक्टर मंजीत सिंह पटेल जी जो कि सबसे ज़्यादा अग्रणी हैं nps के खिलाफ और ओपीएस के आंदोलन में, उनका एक आया है कि उसमें यह है कि अगर आपने 25 साल एंड अबव जॉब कर लिया है तो 25 साल एंड अबव को लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट pension का प्रावधान किया जाएगा, 20 से 25 साल वाले को 35 परसेंट pension का प्रावधान किया जाएगा, एंड ऑनवर्ड्स जिन्होंने 10 साल किया उनको मिनिमम दस हज़ार का pension मिलेगा ही अलॉन्ग विद डीएस, वो रहेगा ही। और प्रस्ताव में कोई कमी नहीं है, प्रस्ताव अच्छा है, बट 20 साल एंड अबव को मिनिमम 50 परसेंट pension का प्रावधान रहना चाहिए। जैसे कि ओपीएस के समय था कि अगर आपने 20 साल की नौकरी कर ली है तो 20 साल की नौकरी करने के बाद अगर आप वीआरएस लेते हैं या रिजाइन करते हैं तो फुल pension यानी लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट दिया जाता है। 15 साल एंड अबव का रहता है तो वो आपको उससे कम pension मिलने का प्रावधान था। तो वैसा ही कुछ किया जाना चाहिए। रही बात, पॉइंट वहीं आके अटकता है कि डीए आप 10 परसेंट का कंट्रीब्यूशन जारी रखिए, आप लेते रहिए। 8.83 का लगभग कंट्रीब्यूशन उसमें भी रहता था। इसमें जीपीएफ की सुविधा थी, कभी भी पैसे आप पीएफ से निकाल सकते थे जिसका आप इमरजेंसी के समय प्रयोग कर सकते थे, उसकी सुविधा थी। उन चीज़ों की जो फ्लेक्सिबिलिटी थी वो ओपीएस को और आकर्षक बनाती थी। और साथ में लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट, अगर कोई गवर्नमेंट जॉब करता है, अगर वो गवर्नमेंट जॉब एटलीस्ट ग्रुप बी तक का है तो pension उसका एक आउटमोस्ट बहुत बड़ा फैक्टर रहता है कि उसे pension ही चाहिए, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के जैसे बड़ी बड़ी सैलरी तो यहाँ पे प्राप्त होती नहीं है। अब बात आती है निकल करके कि अगर nps में लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट देने का प्रावधान फिलहाल किया जाए तो क्या लिया जरूर लिया जाना चाहिए। होने वाले बदलाव को अगर सिरे से नकार दिया जाए तो फिर देरी हो जाती है, इसलिए होने वाले बदलाव को इमीडिएट स्वीकार किया जाना चाहिए। उसके बाद उस प्रस्ताव के साथ आगे सरकार के साथ बढ़ना चाहिए कि नहीं ये मॉडिफिकेशन उचित नहीं है तो आप इसमें भी थोड़ा ख्याल करिए। तो अगर लास्ट विड्रॉन सैलरी का 50 परसेंट अलॉन्ग विद डीए दिया जा रहा है, बस उसमें यह जरूर होना चाहिए कि मिनिमम 20 साल के जॉब के बाद वाले को सबको दिया जाना चाहिए और जो रिटायर कर गए हैं उनको भी दिया जाना चाहिए। जो रिटायर कर गए nps मिल रहा था उन्हें ओपीएस जैसा प्रावधान कर देना चाहिए, जो ये बदलाव आ गया उसमें कर दिया जाना चाहिए। और इन चीज़ों को ध्यान अगर रखा जाए सही तरीके से तो अगर वो सरकार बदलाव लाती है तो हो जाएगा। रही बात, हम बात करते हैं वित्त सचिव सोमनाथन जी ने कहा कि संभव नहीं है। वह है ना कि लोगों को pension लेके pension नहीं मिलने की संभावना पे बात करने में बहुत आसान प्रतीत होता है और मुझे लगता है कि यह कैसे नहीं संभव है। अगर मेरा दस रुपया आप इन्वेस्ट कर रहे हो, चौदह रुपया आप दे रहे हो, चौबीस रुपया हो रहा है, उस चौबीस रुपये को अगर मैं बीस साल इन्वेस्टमेंट में करके रखूँ, एक सामान्य इन्वेस्टमेंट में आठ या नौ प्रतिशत पे, तो भी सौ रुपये हो जा रहे हैं। उस सौ रुपये में से मुझे पचास रुपये आप दे रहे हो तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। आप कहोगे आप ही रख लो सौ रुपया पूरे के पूरे सरकार देने के लिए रेडी है। नहीं, सिक्योरिटी की बात आती है, वहाँ बल्क में इन्वेस्टमेंट होता है। मेरा चौबीस रुपये के इन्वेस्टमेंट से कुछ होने वाला वैसा है नहीं, ठीक है। तो चौबीस रुपया आप रख रहे हो मेरे पास से, तब अगर मुझे चौबीस रुपये इन्वेस्टमेंट लेकर के इतने सालों बाद पैसा दे रहे हो तो कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं करो। उल्टा आप चौदह रुपये का इन्वेस्टमेंट मत करो, दस रुपये आप मेरा रखो। वो जो चौदह रुपये का इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो चौदह परसेंट का, वो लाखों करोड़ों में जो वित्तीय स्थिति पे बोझ पड़ रहा है उसे आधारभूत संरचना और मेडिकल में, स्वास्थ्य में, अन्य सेवाओं में लगाया जाए। मेरे दस रुपये के इन्वेस्टमेंट के बेस पे आगे काम किया जाए और वो जो दस रुपये का इन्वेस्टमेंट हो रहा है उस पर भी ओपीएस देने में सरकार के ऊपर कोई बर्डन नहीं पड़ने वाला है। सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी स्टेटमेंट दिया है कि pension कोई आपका दान नहीं है, खैरात नहीं है, बल्कि pension एक संवैधानिक अधिकार के तहत आता है। तो सरकार को सोचना चाहिए, नहीं सोचेंगे सरकार तो आने वाले समय में ये जनसंख्या सबसे बड़ा वोट बैंक बनेगा और आने वाली परिस्थितियां कई बार दिख चुकी है कि क्या हो सकता है आने वाले समय में। सर जी दस करोड़ पाँच करोड़ के आसपास जो फैमिली विथ एम्प्लॉयज़ हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय के, वो बहुत बड़ा वोट बैंक का भी काम करता है। धैर्य रखना है, आंदोलन जारी रखना है, ये सारे बदलाव की चर्चाएं की जा रही है। और होता यह है कि आप देखते होंगे एक पॉलिसी चलती है, वित्त सचिव जी का ये स्टेटमेंट कोई रॉन्ग या राइट के पीछे नहीं पड़ता है। वो एक ऐसा स्टेटमेंट रहता है बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स का कि जब कोई चीज़ चलती है तो सरकार के सपोर्ट में बोलते हैं, सहमत, उन्हें बोलना ही पड़ेगा, सरकार के नियम और कानूनों के अंतर्गत भी है, क्योंकि वो एक पॉलिसी के तहत आती है कि अगर मुझे जिस समय एक समय चल रहा था कि कॉर्नफ्लेक्स बेचना है तो पाँच हज़ार से ज़्यादा डॉक्टर्स ने को पैसे दे करके उन्नीस सौ ईस्वी के आसपास में ये स्टेटमेंट्स लिखाए गए थे कि क्यों नाश्ता करना अच्छा है, क्यों कॉर्नफ्लेक्स अच्छा है। कॉर्नफ्लेक्स की बिक्री हुई बिलियंस में। वैसे ठीक वैसे ही आप नोट करेंगे पिछले दो तीन साल में कि जब क्यों ओपीएस देश के लिए दिक्कत है, वो हर पेपर में स्टेटमेंट आएंगे, हर पे वो वो लिखेंगे जिनको मिल नहीं रहा है, वो वो लिखेंगे जिनको आने वाले समिति में कोई ना कोई पद चाहिए, किसी जगह पे पद पे काम करना है, सरकार का हितैषी बन के रखना है, तो ऑब्वियसली ये सब होगा ही। तो इसलिए nps से ओपीएस में जाने के लिए एकमात्र रास्ता है विजय कुमार बंधु जी, डॉक्टर मंजीत सिंह पटेल जी या अन्य सभी और हम लोग सहयोग के साथ करें, वो है आंदोलन, शांतिपूर्ण आंदोलन, सही तरीके से बातचीत, सही प्रस्ताव। और सरकार से अगर आंध्र प्रदेश मॉडल या जो बात चली उस मॉडल का मिलता है तो पहले स्वीकार करने में ही कोई दिक्कत नहीं है। अगले वीडियो के साथ फिर मिलता हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।